हैं और International Choreographer Ranjana Nab जी हमारे साथ हैं। आपको हम बताना चाहते हैं कि सहारनपुर में इस बार एक ऐसे समर कैंप का आयोजन होने जा रहा है जिसका, जिसकी इनकम का आधा पैसा सेना के लिए जाएगा और देश की रक्षा के लिए जो वीर जवान हमारे सरहद पर रात दिन ड्यूटी देते हैं, उनके लिए ये पहल की है रंजना नैब जी से हम उनसे बात करेंगे। रंजना जी बताइए, ये ख्याल आपके मन में कहाँ से आया? आप दो दशकों से समर कैंप लगाते रहे हैं, क्या पहले क्या होता था और इस बार का जो समर कैंप होगा आपका वो क्यों स्पेशल आपको लगता है?
मुझे लगता है कि हम जितनी भी चीज़ें हैं उम्र के साथ ही एक्सपीरियंस भी आता है। अ, शायद अ, इतना ज़्यादा इंटरनेट पहले नहीं था, इतनी ज़्यादा न्यूज़ हमारे तक नहीं पहुंचती थी, या शायद हम छोटे थे, और या ये कह सकते हैं कि हमारी वैल्यू भी धीरे धीरे ही बढ़ती है, हम इस काबिल बन पाते हैं। तो जब मैंने ये सब Army से रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ सुनी तो मुझे लगा कि हर एक के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो Army में जाए, नेवी में जाए, लेकिन मुझे लगता है कि हम जो काम कर रहे हैं हम उसके माध्यम से भी अपने देश की सेवा कर सकते हैं। केवल हमारे माध्यम ही हैं जिनसे हम अपने कार्य को सुचारू रूप से आगे बढ़ा सकते हैं। तो मेरे मन में ये ख्याल आया कि अगर पूरे साल में एक बार समर कैंप में से हम अगर थोड़ा सा पैसा, ये ना कोई चैरिटी है, ना कोई सेवा है और ना कोई दान है, क्योंकि जो Army हमारे देश की रक्षा कर रही है, जो जवान हमारे लिए सेना में हैं, उनकी वजह से आज हम इतनी फ्रूटफुल लाइफ जी पा रहे हैं। अगर उनके सहयोग में, सहयोग भी नहीं कहेंगे, उनके लिए अगर राष्ट्रहित में हम कुछ भी कर पाएँ तो मैं कहूँगी कि हमारा कलाकार होना एक सौभाग्य की बात होगी।
आप दो दशक से समर कैंप आयोजित करते आते हैं, क्या पहले भी आपके मन में आइडिया आया ये, या इसी बार ये आपने शुरुआत की?
नहीं, चैरिटी वाइज अगर हम देखें तो हम लोग, जैसे हमने उड़ान के साथ वर्कआउट किया था, या हम कभी हैंडीकैप स्टूडेंट्स के साथ वर्कआउट करते हैं, या पुअर स्टूडेंट्स के साथ वर्कआउट करते हैं, या जो लेबर क्लास होता है उनके लिए हमारी चैरिटी हमेशा रहती है। समर कैंप में ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट बच्चा ऐसा भी आता है जो गरीबी रेखा के नीचे होता है। हम केवल उनकी कला का सम्मान करते हैं, उनसे फ़ीस का तो कोई मायना ही नहीं होता, बल्कि वैष्णव नृत्यालय उनके लिए स्कॉलरशिप भी ऑर्गेनाइज करता है। उन बच्चों के साल भर का खर्चा, उनकी पढ़ाई का खर्चा भी हम लोग उठाते हैं। लेकिन जैसे जैसे ईश्वर के आशीर्वाद से हमारा काम बढ़ता गया, ऐसे हमें लगा कि अब हमारा इतना हो गया है कि अगर हम थोड़ी कोशिश करें तो प्रधानमंत्री राहत कोष में अपनी सेना के लिए भी कुछ कर सकते हैं। इसीलिए बस ये ख्याल मन में आया।
वैष्णवी नृत्यालय की बात आपने की, जब वैष्णवी नृत्यालय आपके पास है, वहाँ साधक हैं, साधिकाएँ हैं, पूरा आपका स्टूडेंट होंगे वहाँ पर, फिर ये समर कैंप क्यों आयोजित करते हैं आप?
वैष्णवी नृत्यालय एक अकेडमी है जहाँ पर रहकर हम डांस सिखाते हैं और इसमें स्टूडेंट्स खुद आते हैं सीखने के लिए, लेकिन जो हम समर कैंप ऑर्गेनाइज करते हैं उसके लिए हम अलग अलग वेन्यूज़ में जाकर अपनी फैसिलिटीज़ बच्चों के लिए अवेल करते हैं, क्योंकि हर बच्चे के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो अपने घर से उठ के इतनी दूर हमारे पास आए। और कई बार ऐसा भी होता है कि पेरेंट्स भी नहीं पहचान पाते कि हमारे पास नगीने हैं, हीरे हैं। तो आज तक मैं बहुत लकी रही हूँ क्योंकि जितने भी स्टूडेंट आज तक DID में गए हैं, बुगी वुगी में गए हैं या इंडियाज़ गॉट टैलेंट में गए हैं, चक धूम धूम में गए हैं, लकीली वो सब बच्चे हमारे यहाँ समर कैंप से आए। समर कैंप में हमने उनकी पोटेंशियल को पहचाना, उसके बाद उनके पेरेंट्स से बात किया, फिर हमने उनको तराशना स्टार्ट किया और आज वो बच्चे नेशनल टीवी पर, इंटरनेशनल लेवल पर अपना मुकाम बना चुके हैं। तो हमारी कोशिश रहती है कि जिस सहारनपुर ने हमें इतना नाम दिया, हम उनके नगीनों को ढूंढ ढूंढ कर लाएं और तराशें।
तो जो पहल आपने शुरू की, शुरुआत आपने की है, ये जारी रहेगी आगे या क्या प्लान है आपका आगे?
हंड्रेड परसेंट मैं अपनी सिटी को बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ क्योंकि मैंने मेरे डांस करियर में बहुत स्ट्रगल किया। जब हमें यहाँ पर अगर कुछ नहीं मिलता था तो मुझे दिल्ली, बॉम्बे, मद्रास, बैंगलोर, पता नहीं कहाँ कहाँ ये ट्रेनिंग लेने के लिए जाना पड़ा। तो मेरे मन में हमेशा एक चीज़ रहती थी कि मैं जितनी भी ट्रेनिंग लूँगी, मेरी सारी सेवाएं अपने सहारनपुर के लिए रहेंगी। तो मैं अनडाउटेडली इस चीज़ को हमेशा जारी रखूँगी। और खाली ऐसा ही नहीं कि नृत्य के क्षेत्र में पारस साथ निभाना साथिया स्टार प्लस पर इस समय इतनी धूम मचा रहे हैं, वो भी हमारे शहर सहारनपुर से निकले हैं और लकीली वो भी हमारे पास सबसे पहले समर कैंप में ही आए थे। उसके बाद ही उन्होंने भी अपनी जर्नी स्टार्ट करी। तो हमें बड़ा अच्छा लगता है कि अगर एक अच्छे प्लेटफॉर्म से बच्चे तराशने के बाद हाई लेवल पे पहुँचे तो हम ये कार्य निरंतर करते रहेंगे।
हमने Choreographer Ranjana Nab जी से बात की और उन्होंने बताया कि इस पहली बार वो ये शुरुआत करने जा रहे हैं। जो हमारी Army है, जो हमारी सेना है, भारतीय सेना, उनके लिए वो अपने समर कैंप से फिफ्टी परसेंट धनराशि जो प्रॉफिट होगा उनका, वो प्रधानमंत्री राहत कोष के माध्यम से उनके लिए भिजवाएंगे। मैं सहारनपुर से पत्रिका उत्तर प्रदेश के लिए शिवमणि त्यागी।